जय हिंद दोस्तों, अगर आप एक सी एस सी भी हैं और आपके पास ई डिस्ट्रिक्ट I D है जिससे आप आय, जात, निवास व अन्य प्रमाण पत्र बनाने का काम करते हैं तो आपको बता दें कि E district three point zero update में आपको अपनी ई डिस्ट्रिक्ट I D का रिन्यूअल कराना होगा। और अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप ई डिस्ट्रिक्ट की सेवाओं का लाभ नहीं ले सकेंगे। अब आपको हर साल ई डिस्ट्रिक्ट I D का रिन्यूअल कराना पड़ेगा। नमस्कार, मैं गौरव स्वागत करता हूँ आपका अपने YouTube channel GPL mastermind. E district ID का रिन्यूअल करने के लिए आपको वार्षिक शुल्क का भुगतान करना पड़ेगा। यह शुल्क पाँच सौ रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये तक हो सकता है। तो चलिए आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आप अपनी ई डिस्ट्रिक्ट आईडी को रिन्यू कर सकते हैं। सबसे पहले आपको Digital Seva Connect को लॉगिन कर लेना है। यहाँ पर आपको ई डिस्ट्रिक्ट लिखकर सर्च कर लेना है। इसमें आपको E district registration C S C E G O Uttar Pradesh वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। Login with digital Seva connect yes कर देना है। इसके बाद Proceed पर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने ई डिस्ट्रिक्ट registration फॉर्म खुलकर आ जाएगा। इसके बाद आपको Proceed कर देना है। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि पाँच सौ नब्बे रुपये आपको पे करना होगा, जिसमें पाँच सौ रुपये आपका एक्चुअल कॉस्ट प्लस नब्बे रुपये जी एस टी अट्ठारह परसेंट है। इसके बाद आप पे पर क्लिक करके सी एस सी का पासवर्ड और वॉलेट पिन डालकर अपना पेमेंट कर देंगे। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि पाँच सौ नब्बे रुपये सक्सेसफुली पे हो चुका है और रेफरेंस आईडी भी दी गई है। आप रजिस्ट्रेशन रिन्यूअल पर क्लिक करके रिन्यूअल का स्टेटस देख सकते हैं। तो इस प्रकार आपकी ई डिस्ट्रिक्ट I D इकतीस बारह दो हज़ार चौबीस तक रिन्यू हो गई है। जानकारी अच्छी लगी तो कृपया वीडियो को लाइक और कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।